Good morning viewers, welcome to back our channel. आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज का यूज़फुल वीडियो बहुत ही कमाल का है। आज एक ऐसा टिप बताने वाली हूँ जो इस सर्दी आपकी सारी प्रॉब्लम को ख़त्म कर देने वाला है। ये यूज़फुल टिप मेरा हल्दी को लेके है। हल्दी हमने मसाले दाने में से बिल्कुल नहीं लेनी है। अगर इसमें थोड़ा बहुत भी मिर्ची या कोई मसाला ऐड होगा तो वो स्किन पर एलर्जी के रूप में आ सकता है। तो मसाले में से हमने हल्दी नहीं लेनी है। इस तरीके से फ्रेश पैकेट का यूज़ कीजिएगा। अगर आप घर की हल्दी लेते हैं तो वो वाली हल्दी भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो एक चम्मच हल्दी हमने लेना है एक बाउल के अंदर। इसके बाद में हम ऐड करेंगे यहाँ पर ग्लिसरीन। आपकी स्किन ऑयली हो या रफ़ हो, दोनों पे ही ये ट्रिक काम करने वाली है, किसी तरीके से कोई दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ पर एक चम्मच हमने हल्दी ली है और दो चम्मच हम यहाँ पर ग्लिसरीन लेंगे। ग्लिसरीन हल्दी को अच्छे से इसमें मिला लेना है। अभी इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है, पहले हमें इन दोनों को अच्छे से मिला लेना है। अगर आपकी आंखों के नीचे बहुत ज़्यादा गहरा कालापन है तब आप इसे आंखों के नीचे लगा सकते हैं, पर पहले एक बार हाथ में इसे ट्राई करके देखिएगा। जब भी आप कुछ होम रेमेडी या मार्केट से कोई भी प्रोडक्ट लेकर आते हैं तो आप उसका एक बार टेस्ट ज़रूर करते होंगे। तो एक बार पहले इसे अपने हाथों पर लगा के देखिए, उसके बाद ही अपने चेहरे पे अप्लाई कीजिएगा। तीसरा इंग्रेडिएंट हम यहाँ पर गुलाब जल ऐड करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा गुलाब जल लेंगे और थोड़ा सा हम यहाँ पानी ऐड करेंगे। अगर आपके पास गुलाब जल ज़्यादा क्वांटिटी में है तो आप पूरा ही गुलाब जल ले सकते हैं। मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है। इसको बहुत अच्छे से हमने घोल लेना है। हल्दी का इस्तेमाल हज़ारों सालों से स्किन के लिए किया जाता है। ये हमारी स्किन को निखारने के लिए सबसे बेस्ट है। और यहाँ पर हमने किया है ग्लिसरीन को ऐड, तो ग्लिसरीन हमारी त्वचा को सुपर सॉफ्ट कर देगा। हमने लेनी है आइस ट्रे और इसके अंदर हमने इसे सेट कर देना है। यहाँ पर हम आइस ट्रे में इसे ज़रूर सेट करेंगे क्योंकि जो हमारी स्किन है, कभी-कभी ऐसा होता है कि ठंड के सीज़न में वो बहुत ज़्यादा लूज़ हो जाती है, बहुत ज़्यादा रफ़ हो जाती है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा हमें इचिंग होती है। तो ये रेमेडी आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी। आपने बस इसे आइस ट्रे में सेट कर लेना है और जब भी आपके पास टाइम होता है चेहरे को पहले अच्छे से पानी से वॉश कर लेना है। उसके बाद में दो क्यूब लेते हुए आपने अच्छे से स्किन पे रब करना है। आंखों के नीचे अच्छे से आप इसे रब करेंगे, आंखों के नीचे जितने भी डार्क सर्कल हैं वो भी रिमूव हो जाएंगे। किसी तरह का स्किन पे अगर टैनिंग हो रहा है धूप की वजह से वो भी रिमूव हो जाएगा और अगर दाग स्पॉट है वो भी ख़त्म हो जाएंगे। तो आप इसे फ्रीज़र में बना के ज़रूर रखें, ये आपके बहुत ज़्यादा काम आ सकती है। अगर आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है तो ये हमारे चेहरे की रंगत को बढ़ाएगी। सबसे बेस्ट ट्रिक है ये, ज़रूर ट्राई आउट करके देखिएगा। एक बार इसे अपने फ्रीज़र में बना के रखिए और उसके बाद में आप इसे ट्राई करिए। आप देखेंगे पहली ही बार में आपको रिजल्ट दिखने लग जाएगा। तो यहाँ पर ट्रे में बर्फ़ अच्छे से सेट हो गई। इसके बाद में यहाँ से मैं तीन से चार क्यूब ले रही हूँ। आइस क्यूब हमने लेना है। उसके बाद में हल्के हल्के हाथों से बहुत आराम से हमने चेहरे पे मसाज करना है। मैं यहाँ पर आपको हाथ पे करके दिखा रही हूँ। इस तरीके से हल्का हल्का हमने मसाज करना है और आपने देखेंगे यहाँ पर हल्दी और ग्लिसरीन अपना काम करना स्टार्ट कर देगा। गुलाब जल अच्छे से चेहरे को निखार देता है। कोशिश कीजिएगा ये रेमेडी आप रात के टाइम अप्लाई करें अपने चेहरे पर, इसका बेस्ट रिजल्ट आपको रातों रात ही नज़र आने वाला है।
हल्दी बहुत अच्छे से चेहरे के दाग धब्बे को हटा देगी, ग्लिसरीन अच्छे से चेहरे को चमका देगा और यहाँ पर जो हमने गुलाब जल ऐड किया है वो रंगत को निखारेगा। I hope ये ट्रिक आपको पसंद आती है और आप इसे ज़रूर करना चाहेंगे। आप भी घरेलू जुगाड़ ढूंढ रहे हैं जो आपकी इस विंटर सीज़न बहुत ज़्यादा हेल्प करे स्किन को ग्लो करने के लिए, तो ये ट्रिक सबसे बेस्ट है। शहद में बहुत तरह की मिलावट की जाती है, इसको घर पे कैसे चेक करें, तो सिंपल सा तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ। एक बाउल या कटोरी लीजिए, इसमें नॉर्मल जो रूम टेम्परेचर पे पानी होता है उसे लेना है और थोड़ा सा शहद हमने इसके अंदर डालना है। लगभग आधे चम्मच इतना शहद आप ले लीजिए और इस पानी के अंदर आप डाल दीजिए। इसके बाद में आप इस पानी को हिलाइए, शेक कीजिए। अगर इसमें शहद मेल्ट हो जाता है तो ये शहद मिलावटी है, अगर मेल्ट नहीं होता है तो ये शहद मिलावटी नहीं है और इसमें आपको एक जाली जैसा नज़र आएगा। तो मैं अभी आपको करके दिखाने वाली हूँ, वीडियो कहीं भी मैं आपको कट नहीं करके दिखा रही हूँ। तो मैंने शहद डाल दिया है, इसके बाद मैं इस पानी को मैं हिलाऊंगी। काफ़ी स्पीड से मैंने इसे हिलाया है और आपने देखेंगे कि ये शहद पानी के अंदर मेल्ट नहीं होता है, ये आराम से अपनी सरफेस पे फैलेगा, बस पानी के अंदर मेल्ट नहीं होगा। जब तक आप इसमें चम्मच डाल के इसे अच्छे से नहीं हिलाएंगे ये पानी में घुलता नहीं है। तो ये शहद चेक करने का सबसे आसान तरीका है जो आप घर में कर सकते हो। उम्मीद है ये ट्रिक आपको पसंद आती है। जब भी आप मार्केट से शहद लेकर आ रहे हैं तो इस ट्रिक को ज़रूर करें और उसके बाद में ही अपने इस शहद को बच्चों को खाने के लिए दें, क्योंकि शहद डायरेक्ट कंज्यूम किया जाता है जो कि हमारी हेल्थ को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है, क्योंकि ज़्यादातर जो शहद आते हैं उसमें आधे से ज़्यादा चीनी होती है। अच्छे से बढ़िया से मैंने इसे शेक किया और आप देख सकते हैं शहद अभी भी बेस तले में ही लगा हुआ है, नहीं वो पानी में आया है। थोड़ा बहुत मिठास है वही पानी में आई है, बाकी शहद पूरा का पूरा प्लेट के अंदर ही है। I hope trick आपको पसंद आता है। अगला यूज़फुल हैक मेरा विंटर सीजन को लेके है। तो इस तरीके से सीताफल या कस्टर्ड एप्पल अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा आ रहा है। तो जब भी आप मार्केट से लेकर आते हैं तो थोड़ा सा कच्चा ही कस्टर्ड एप्पल लेकर आए। जो कस्टर्ड एप्पल मेरे पास है फ़िलहाल में, ये मेरी गार्डन के ही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ तो बहुत अच्छे हैं और कुछ के ऊपर वाइट फंगस लगा हुआ है। अब इस वाइट फंगस को निकालें कैसे? मार्केट से भी जब हम लेकर आते हैं तो उस पर भी कभी-कभी वाइट फंगस देखने को मिलता है। तो इस वाइट फंगस को निकालने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं हमारे दांतों पे यूज़ होने वाले पुराने टूथब्रश का। बस इसके बीच में हमने हल्के हल्के से इसे घुमाना है, बहुत प्रेशर देकर नहीं करना है। इसके अंदर अगर किसी तरह का फंगस है, किसी तरह का बैक्टीरिया है, आसानी से इस टूथब्रश की मदद से बाहर आ जाएगा। ये ट्रिक बहुत ही यूज़फुल है। जब भी आप लेकर आते हैं सीताफल या कस्टर्ड एप्पल को तो इस ट्रिक को यूज़ करिए। अगर आपको किसी तरीके का इसमें फंगस या कीड़ा नज़र आता है या किसी भी तरह से आपको लगता है इसमें धूल मिट्टी लगी हुई है, हम बड़े हैं तो इस छिलके को नहीं खाने में यूज़ करते हैं, पर अगर छोटा बच्चा है और अगर आप उसे देते हैं ये खाने के लिए तो आप देखे होंगे बच्चे इस छिलके को भी खा लेते हैं। काफ़ी सारे लोग इसे टच करते हैं तो हम इसे पानी से तो नहीं धो सकते, पर हाँ इस तरीके से ब्रश लगाकर हम इसके ऊपर के बैक्टीरिया को हटा सकते हैं। I hope trick आपको पसंद आती है। जब भी आप सीताफल या कस्टर्ड एप्पल लेकर आते हैं थोड़ा सा कच्चा ही लेकर आए, क्योंकि घर पे लाते लाते काफ़ी टाइम में ना टूट जाया करते हैं। तो मेरे पास जो कस्टर्ड एप्पल है थोड़े से कच्चे हैं और I hope ये ट्रिक आपको पसंद आती है। तो जब भी आप इसे मार्केट से लेकर आते हैं तो इस ट्रिक को ज़रूर यूज़ करें।
अगला यूज़फुल टिप मेरा सब्जियों को लेकर है। इस तरह की तुरई या गिलकी का यूज़ हमारे घर में किया जाता है सब्जी बनाने के लिए। बहुत से घरों में लौकी भी आती है, तो इन सब्जियों के साथ ये प्रॉब्लम होती है, इसकी जो ऊपर वाली परत है ये बहुत ज़्यादा सख्त हो जाती है। अगर इस तरीके से बड़ी तुरई, गिलकी या लौकी घर में आ चुकी है तो इसको बनाए कैसे? इसकी सख्त स्किन के कारण इसको बनाना आसान नहीं होता है। अगर जैसे तैसे हम सब्जी को बना भी लेते हैं तो खाने में बिल्कुल स्वाद नहीं देती है और पकने में बहुत ज़्यादा टाइम लेती है। तो आपने क्या करना है, पहले इसके छोटे छोटे इस तरीके से तीन चार टुकड़े कर लेना। आप यहाँ पीलर का भी यूज़ कर सकते हैं इसकी ऊपरी परत को हटाने के लिए, पर पीलर में बहुत सारी सब्जी भी ना बाहर आ जाती है। तो आप चाकू को इस तरीके से अगर गिलकी, तुरई या लौकी पर घुमाते हैं तो सिर्फ ऊपरी परत निकल कर बाहर आएगी, ना कि बहुत मोटी परत गिलकी, लौकी या तुरई में से बाहर आने वाली। बस हल्की सी परत हमने इसके ऊपर से निकाल देना है और आप देखेंगे ये जो तुरई है सुपर सॉफ्ट हो जाएगी, आपको अलग से कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। चाकू से अगर हम इसका छिलका उतारने जाते हैं तो बहुत मोटी परत बाहर आ जाती है, जिसे आधी से ज़्यादा गिलकी या तुरई तो कचरे में चली जाती है। तो आप इस तरीके को ज़रूर अपनाइए और इसकी स्किन निकालने के लिए मुझे आज तक का ये सबसे बेस्ट ट्रिक लगता है, क्योंकि इससे सब्जियाँ ख़राब भी नहीं होती और बहुत पतली सी परत ही बाहर आती है और सब्जियाँ ठीक हो जाती है। चलिए बढ़ते हैं आज के अगले यूज़फुल हैक के लिए। लहसुन का यूज़ हम सब्जियों का स्वाद बढ़ाने के लिए करते हैं, पर आज हम लहसुन का यूज़ तेलों को और घी को पहचानने के लिए करेंगे। तो हमारे घर में बहुत सारा तेल आता है जिसकी पहचान करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है कि उसमें किसी तरह की मिलावट तो नहीं है। तो आज हम सिर्फ एक लहसुन की मदद से तेल की प्योरिटी को चेक करने वाले हैं। तो जो भी आप खाने में यूज़ करते हैं उन्हें दो कप में इस तरीके से ले लीजिए। तो हमारे यहाँ दो तरह के तेल का यूज़ होता है, एक यहाँ पर है मस्टर्ड ऑयल और दूसरा है यहाँ सूरजमुखी का तेल। दोनों में एक एक लहसुन को हमने इसमें डाल देना है। तेल में अच्छे तरीके से डीप हो जानी चाहिए। लगभग दस मिनट के लिए ये लहसुन इन्हीं तेल में रहने दीजिए। दस मिनट के बाद में इन लहसुन को हमने निकालना है और जो हमने लहसुन छील के रखी है उससे मैच करके देखना है। अगर कलर में किसी तरह का भी बदलाव आता है या इस लहसुन में किसी भी तरह की चमक आ जाती है तो आप देख पाएंगे कि इसमें मिलावट है और वो तेल आपको खाने में यूज़ नहीं करना है। लगभग दस मिनट का टाइम आपने देना है। तेल जो है वो रूम टेम्परेचर पे ही होना चाहिए, गर्म किया हुआ तेल यूज़ ना करें। इस तरीके से आप तेल में किसी तरह की मिलावट है या नहीं है घर पे ही चेक कर सकते हैं, मात्र लहसुन की एक कली की मदद से। तो यहाँ पर मैं दस मिनट बाद इन लहसुन के साथ इसे चेक करने वाली हूँ और इन दोनों तेल में किसी तरह की कोई मिलावट नहीं है। चलिए बढ़ते हैं अगले यूज़फुल हैक के लिए। आज हम दिए को ग्रेटर पे ग्रेट करने वाले हैं। यहाँ हम ग्रेटर की धार बढ़ा रहे हैं और उसके साथ एक यूज़फुल ट्रिक भी आपको मैं बताऊंगी, तो वीडियो को आपने देखना है, स्किप बिल्कुल नहीं करना है। तो यहाँ पर हमने दिए को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। इससे एक फ़ायदा हुआ कि हमारा जो ग्रेटर है उसमें बड़े अच्छे से धार हो चुकी है। आपने देखा होगा जो दिए होते हैं वो पक्की मिट्टी के होते हैं, इसलिए इस मिट्टी का हम यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने अच्छे से इसको ग्रेट कर लिया है। इसके बाद में ये जो थोड़ा सा चूरन या मिट्टी हमें मिली है इसका हम यूज़ करेंगे कोलगेट के साथ। तो थोड़ा सा हम कोलगेट लेंगे जितना कि हम ब्रश करने में यूज़ करते हैं। इसके बाद में बढ़िया से इसे मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा पानी मिलाते हुए। अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर शैम्पू भी ऐड कर सकते हैं या बर्तन धोने का लिक्विड है उसको भी ऐड कर सकते हैं। ये एक बहुत अच्छा क्लींजर है जो कि हर तरह की सरफेस को क्लीन करता है। स्पेशल जो स्टील, एल्यूमिनियम और पीतल की जो सरफेस होती है उनको साफ़ करने के लिए ये सॉल्यूशन सबसे बेस्ट है। तो यहाँ पर आज मैं साफ़ करके बताने वाली हूँ आपको स्टील की सरफेस। तो इस तरह की प्लेट होगी, ट्रे होगी जिसकी शाइन ख़त्म हो जाती है या किसी वजह से यहाँ पर पानी के हार्ड स्टैंड हो जाते हैं जो कि निकलने का नाम नहीं लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरे पास ये जो प्लेट है इसके साइड कॉर्नर्स में ना पानी के बहुत ज़्यादा हार्ड स्टैंड है जो कि निकलने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। तो इनको मैंने निकाला है दिए वाली मिट्टी की मदद से। तो मैंने इस तरीके से इसे ग्रेट कर लिया, हल्का सा कोलगेट ऐड किया और हल्का हल्का रब करते ही जितने भी स्टैंड थे वो बहुत ईजी तरीके से रिमूव हो गए हैं। तो आप इसी तरीके से इसका यूज़ कर सकते हैं किचन सिंक को क्लीन करने के लिए। अगर एल्यूमिनियम का बर्तन भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है और अगर वो शाइन ख़त्म कर चुका है अपनी और शाइन बिल्कुल नहीं आती है उसकी Cleaning करने के बाद भी, तो इस ट्रिक को ज़रूर यूज़ करके देखिएगा। बहुत आसानी से शाइन भी आ जाएगी, जितने दाग धब्बे हैं वो भी निकल जाएंगे।